Don't wanna want you. Why do I want you back? Don't wanna want you. Why do I want you?
Unboxing करते हैं K35 Pro Wireless Microphone. पहले मार्केट में K35 mic आया, तब उसकी प्राइस थोड़ी ज़्यादा थी। उसके बाद आया K35 Pro Wireless Microphone, तो उसके बाद K35 mic की प्राइस थोड़ी कम हो गई। जब भी आप नया यूट्यूब चैनल खोलना चाहते हैं, नए यूट्यूबर बनना चाहते हैं, तब आप एक कॉमन माइक खरीदते हैं, बोया BY-M1 mic, जो कि हर यूट्यूबर इसे परचेस करता है। लेकिन इसमें भी ओरिजिनल और डुप्लीकेट बहुत आने लगे, लेकिन बारकोड या क्यूआर कोड स्कैनिंग करके आप पता कर सकते हैं कौन सा ओरिजिनल है और कौन सा डुप्लीकेट है। इसका भी साउंड का क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, लेकिन जैसे ही आपका चैनल थोड़ा पुराना हो जाता है, आपको ये माइक थोड़ा खटकता है, ये जो वायर है आपको इरिटेट करता है, तो आप कोई अच्छा ब्लूटूथ माइक खरीदने का सोचते हैं तो आप ये सस्ता वाला वीडी का माइक खरीद लेते हैं। इसका भी साउंड का क्वालिटी थोड़ा अच्छा है। वीडी का माइक में यहाँ पे ऑन ऑफ का एक बटन है, वॉल्यूम प्लस माइनस का बटन है, 3.5 mm जैक मिलता है, यहाँ पे माइक है, चार्जिंग के लिए माइक्रो यूएसबी पॉइंट है और ये क्लिप है माइक को हैंगिंग करने के लिए शर्ट में या टी शर्ट में। तो इसका भी साउंड का क्वालिटी अच्छा है। लेकिन उसके बाद आप सोचते हैं कोई अच्छा माइक खरीदने का, तो आप K35 या फिर K35 Pro Mic खरीद सकते हैं। बोया का भी वायरलेस माइक आता है, लेकिन उसकी प्राइस थोड़ी ज़्यादा रहती है। तो आप इसे ऑनलाइन ख़रीदते हैं, नहीं तो ऑफलाइन ख़रीदते हैं। जब भी आप इसे ख़रीदते हैं तो आप पहले बॉक्स देखिए कि उसका ऊपर ये प्लास्टिक का जो रैपिंग पैकिंग है वो होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये पैकिंग नहीं है प्लास्टिक का, तो आप समझ लीजिए बॉक्स को किसी ने ओपन किया है। तो सबसे पहले मैं ये रैप पैकिंग निकाल देता हूँ। सबसे पहले बॉक्स देख लेते हैं। K35 Pro Wireless Microphone 100% original, 2.4 gigahertz इसमें वायरलेस सिस्टम मिलता है। माइक का डिज़ाइन देखिए, यहाँ पे वायरलेस का सिंबल है। आप लाइव शो कर सकते हैं, इंटरव्यू भी ले सकते हैं, और किधर घूमने जाते हैं और आप यूट्यूब का वीडियो शूटिंग करना चाहते हैं तो आप व्लॉगिंग वीडियो भी शूटिंग कर सकते हैं। इसमें मोबाइल के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, कैमरा के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और स्पीकर के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो आप इसे टाइप सी मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हैं और आईफोन मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हैं। तो टाइप सी मोबाइल में कनेक्ट करने के लिए आपको ऐसा वाला केबल चाहिए और आईफोन के लिए भी ऐसा वाला एक केबल चाहिए छोटा सा। तो ये आईफोन का केबल है। 3.5 mm जैक आपको मिलता है इसमें।
और आपको अगर एक माइक और एक रिसीवर परचेस करना चाहते हैं तो उसका भी ऑप्शन है। दो माइक और एक रिसीवर परचेस करना चाहते हैं तो उसका भी ऑप्शन आपको मिलता है। बैक साइड पे देखिए बॉक्स को K35 Pro wireless microphone plug and play है। 20 मीटर दूरी पे ये काम करेगा, तो मोबाइल से आप 20 मीटर दूर है तो भी आपका ये आवाज़ रिकॉर्ड कर लेगा। फिर से रेडियो क्लियर साउंड आपको इसमें मिलता है, हाईली सेंसिटिविटी, और आप इसमें इंटरव्यू भी शूटिंग कर सकते हैं ये माइक से। तो ये इंटरव्यू का सिंबल है और मेड इन चाइना। तो आप ये जो माइक है वो मेड इन चाइना में मैन्युफैक्चरिंग होता है, इंडिया में नहीं होता है। अगर आप सोचते हैं कि ये माइक इंडिया का है तो ये गलत बात है। अभी बॉक्स को मैं ओपन करता हूँ, माइक को बाहर निकालते हैं। ये दोनों माइक बाहर आ गया और ये है रिसीवर, ये यूजर मैनुअल है, इंग्लिश में है और चाइनीस लैंग्वेज में है। और एक बॉक्स मिल जाता है, देखते हैं इसके अंदर क्या है। इसके अंदर चार्जिंग के लिए एक टाइप सी केबल है। तो अभी मैं बॉक्स को साइड में रखता हूँ। सबसे पहले रिसीवर को देखते हैं। आगे 3.5 mm पिन है। रिसीवर का बॉडी मैट फिनिशिंग में है, यहाँ साइड पे डिजाइन भी है। और ये जो लाइट है कनेक्ट इंडिकेटर लाइट है, ऑन ऑफ का बटन नीचे है। साइड से देखिए रिसीवर को, और रिसीवर को चार्जिंग करने के लिए नीचे टाइप सी चार्जिंग पॉइंट भी है। रिसीवर को साइड में रखते हैं। अभी देखते हैं K35 Pro Mic. तो ये जो क्लिप है आप शर्ट में टी शर्ट में लगा सकते हैं। ऑन ऑफ का बटन यहाँ पे नीचे है, ये साइड पे कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे है कनेक्ट इंडिकेटर लाइट है, साइड में टाइप सी चार्जिंग पॉइंट है माइक को चार्जिंग करने के लिए, और नीचे रीसेट का ऑप्शन है। तो कभी-कभी क्या होता है माइक कनेक्ट नहीं होता है रिसीवर से, तो वो टाइम पे आप यहाँ पे पिन डाल के माइक को रीसेट कर सकते हैं। विंडशील्ड देख लीजिए, तो क्वालिटी काफ़ी अच्छा है विंडशील्ड का। विंडशील्ड को बाहर निकालते हैं। माइक देखिए, माइक को रिसीवर से कनेक्ट करते हैं। रिसीवर में ऑन ऑफ का बटन दो सेकंड तक प्रेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए red and green indicator light blinking हो रहा है। तो अभी ये पेयरिंग के लिए रेडी है। माइक को ऑन करते हैं। तो अब जैसे ही माइक को ऑन करेंगे ये एक सेकंड में पेयरिंग हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ब्लू लाइट आ गया। तो आप अकेले में शूटिंग कर रहे हैं और एक ही माइक यूज़ करना चाहते हैं तो आप एक ही माइक यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप दो लोग शूटिंग कर रहे हैं और दोनों माइक साथ में यूज़ करना चाहते हैं तो आप दोनों माइक भी साथ में यूज़ कर सकते हैं। तो ये दूसरा माइक भी पेयरिंग हो गया। और अगर आप नॉइज़ कैंसलेशन का ऑप्शन ऑन रखना चाहते हैं तो ये जो ऑन ऑफ का बटन है उसे एक बार प्रेस करोगे तो यहाँ पे देखिए ग्रीन लाइट आ गया, तो ये नॉइज़ कैंसलेशन का ऑप्शन ऑन हो गया।
तो अभी इसे मोबाइल से कनेक्ट करते हैं और देखते हैं साउंड का क्वालिटी कैसा आता है। अगर आप cinema F E five app use करते हैं तो इसमें साउंड का क्वालिटी थोड़ा डिफरेंट आएगा, और अगर आप इसे Open Camera में यूज़ करना चाहते हैं तो आप Open Camera में भी इससे बहुत ही अच्छा साउंड का क्वालिटी आएगा।
दोस्तों अभी मोबाइल से चार मीटर की दूरी पे हूँ, आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं। अभी धीरे धीरे मैं पीछे जा रहा हूँ। तो दोस्तों अभी मैं छः मीटर की दूरी पे हूँ, अभी और थोड़ा पीछे जाता हूँ। तो दोस्तों अभी मैं ऑलमोस्ट दस मीटर की दूरी पे हूँ और थोड़ा पीछे जाता हूँ। तो दोस्तों अभी पंद्रह मीटर की दूरी पे आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं और थोड़ा पीछे जाके देखता हूँ। तो दोस्तों ऑलमोस्ट मैं ट्वेंटी मीटर की दूरी पे आ गया, आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं। तो ट्वेंटी मीटर का दूरी पे आवाज़ आपको कैसी आ रही होगी मुझे पता नहीं। मोबाइल की जितनी भी अनबॉक्सिंग की वीडियो मैंने बनाई है, मैं इसी गार्डन में आता हूँ कैमरा का टेस्टिंग करने के लिए। तो आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं। अभी मैं पास में आ गया। तो दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं आपको आवाज़ कैसी लग रही है।
वीडियो में आपने देखा K35 Pro Wireless Microphone का रिव्यू। आपका यूट्यूब चैनल है और आप यूट्यूब पे अच्छा साउंड क्वालिटी का वीडियो अपलोड करना चाहते हैं, आप इंस्टाग्राम चलाते हैं, फेसबुक चलाते हैं, टिकटॉक चलाते हैं, तो आपको एक अच्छा माइक का ज़रूरत पड़ता है। मार्केट में आपको अलग-अलग कंपनी के माइक मिल जाएंगे, बोया के भी वायरलेस माइक मिल जाएंगे, लेकिन बोया के जो माइक है वो बहुत महंगे होते हैं, सब लोग नहीं खरीद पाते हैं। तो आप ये माइक परचेस कर सकते हैं। साउंड का क्वालिटी आपको इसमें बहुत ही अच्छा मिलता है। आप सिनेमा एफ ई फाइव एप्लीकेशन भी यूज़ कर सकते हैं और Open Camera एप्लीकेशन भी यूज़ कर सकते हैं ये माइक को यूज़ करने के लिए। Open Camera में आपको optimize for voice recognition option choose करना पड़ेगा अच्छा साउंड रिकॉर्डिंग करने के लिए। अब बात करते हैं इसकी प्राइस के बारे में। तो मैंने इसे परचेस किया है सऊदी अरेबिया में और मैंने इसे अली एक्सप्रेस से मंगवाया है और ये मुझे मिला इलेवन पॉइंट सिक्सटी वन डॉलर में। तो आप मेरा ऑर्डर देख सकते हैं। तो इंडिया का हो गया नौ सौ पचास रुपये। तो ये मुझे नौ सौ पचास रुपये में ये माइक मिला और मेरी आने वाली वीडियो इसी माइक से मैं वीडियो रिकॉर्डिंग करने वाला हूँ। तो आप सुन सकते हैं इसका साउंड का रिकॉर्डिंग कैसा आता है मेरी आने वाली वीडियो में। तो आप ये माइक परचेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आपका मन में कोई भी सवाल हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, उसका आंसर मैं आपको दूंगा। तो दोस्तों अभी वीडियो को एंड करने का समय गया, वीडियो को एंड करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी ही आपको वीडियो मिलती रहेगी। मिलते हैं कोई अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।